Hello everyone, welcome back to our channel. तो आप सभी जानते हैं कि Indian stock market regulator SEBI ने इंडेक्स डेरिवेटिव को लेकर काफी ज्यादा चेंजेस किए हैं एक्सेसिव speculation एंड investors को प्रोटेक्ट करने के लिए। इसी के साथ एक और सवाल उठ रहा है कि फ्यूचर में जो Market Development होगी, जो वॉल्यूम्स बढ़ेंगे वो कैसे बढ़ेंगे? अगर आप इतने सारे रूल्स, स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस बना दोगे तो जो नए ट्रेडर्स हैं, नए investors हैं, वो पार्टिसिपेट ही कैसे करेंगे इंडेक्स डेरिवेटिव मार्केट में? तो इसी पर आज हम बात करने वाले हैं। तो आप सभी जानते हैं कि SEBI ने रेगुलेटरी चेंजेस की हैं फॉर इंडेक्स डेरिवेटिव मार्केट, जिसके चलते उन्होंने जो इंडेक्स डेरिवेटिव ट्रेडिंग है उसको काफी ज्यादा एक्सपेंसिव बनाया है by increasing contract size, weekly option की एक्सपायरी होती है उसको भी घटा दिया है, वही अपफ्रंट प्रीमियम भी कर दिया है और एक्सपायरी डेज के दिन जैसे जैसे एक्सपायरी नजदीक आएगी आपको मार्जिन और बढ़ाना पड़ेगा अपनी पोजीशन को कंटिन्यू करने के लिए। तो इन्हीं सभी कारणों की वजह से जो इंडेक्स डेरिवेटिव मार्केट है वो एक्सपेंसिव हो रहा है नए ट्रेडर्स के लिए। अगर हम रेगुलेशन वर्सेस Market Development की बात करेंगे तो आप सभी जानते हैं कि SEBI की प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है रेगुलेशन, मतलब मार्केट पूरी तरीके से ट्रांसपेरेंट एंड फेयर वर्क कर सके। बट इसी के साथ उसका एक और काम है डेवलपमेंट ऑफ मार्केट। बट अभी रिसेंट जो नए रेगुलेशंस लाए गए हैं उस, उसकी वजह से काफी ज्यादा ट्रेडिंग इम्पैक्ट होने वाले हैं, वॉल्यूम्स इम्पैक्ट होने वाले हैं। उसी में हमारा अगला पॉइंट है इम्पैक्ट ऑन हेजिंग स्ट्रेटेजीज। तो जो कैलेंडर स्प्रेड होता है उसको भी SEBI ने मुश्किल कर दिया है, क्योंकि एक्सपायरी डेज के दिन अगर कैलेंडर स्प्रेड आप बनाते हैं तो आपको मार्जिन बेनिफिट नहीं होगा। नेक्स्ट है हायर कैपिटल रिक्वायरमेंट। तो SEBI का प्लान है मार्जिन को इंक्रीज करना, स्पेशली नियर कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायरी। तो जैसे जैसे एक्सपायरी नजदीक आएगी ट्रेडर्स को और भी ज्यादा कैपिटल की रिक्वायरमेंट होगी अपनी पोजीशन को कंटिन्यू करने के लिए। इसके चलते ट्रेडर्स को अपना रिस्क मैनेज करने में दिक्कत होगी। एंड वहीं अगर हम potential impact on H N I clients की बात करें तो high net worth individuals that is H N I and other large players जो कि एक्टिवली डेरिवेटिव मार्केट में काम करते हैं, इन चेंजेस के कारण काफी बड़ा इम्पैक्ट उनकी पोजीशन में पड़ने वाला है। अगर एच एन आई मार्केट से एग्जिट होते हैं तो तो डेरिवेटिव मार्केट में हमें बड़ी मात्रा में लिक्विडिटी एंड वॉल्यूम्स में कमी आती हुई देखने को मिलेगी, जिसके चलते जो नए ट्रेडर्स हैं, स्मॉल ट्रेडर्स हैं, वो वो लिक्विड मार्केट में काम करना चाहते हैं, मतलब तुरंत बाय किया, तुरंत अगर आप सेल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, वो नहीं कर पाएंगे। तो इन्हीं सभी चिंताओं पर SEBI को काम करना होगा, नहीं तो साउथ कोरियन मार्केट ने भी ऐसे ही कुछ रेगुलेशन लाया था और अभी तक जो वॉल्यूम्स हैं उस लेवल पर नहीं आ पाए हैं। अगर ऐसा इंडिया में होता है तो काफी बड़ा डेंट लगने वाला है इंडिया के capital market को। तो SEBI को अपने रूल्स एंड रेगुलेशन को रीअसेस करने की जरूरत है। आप अपने विचार कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आपका क्या मानना है इस पूरे सिनेरियो पर, और आने वाले videos को देखने के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हैं। Thank You, Jai Hind.